वेलकम प्रेंट्स दोस्तों आज मैं आप लोगों के बीच लाया हूँ अपने वीडियो में संदी जो ब्याग्रेंड का एक एहम भाग है तो दोस्तों सबसे पहले जानते हैं संदी का संदी बीचे उसके बाद उसकी परिभासा दोस्तों संदी का संदी बीचे दता है सामजो मतलब दो बर्ण जब आपस में मिलते हैं तो कुछ नया होगा ना तो वही जो बर्ण की निकलता है वही संधी कहलाता तो दोस्तों यह सब इसका वदार है ना नदीशा नदीशा का संधी विच्छत क्या है नदी जोर इस्या अब इसमें कौन-कौन सा बर्ण टक्राया देखे नदी इस्या बर्ण विच्छत करिये 9 जोर और जोर 2 लंत जोर दिरग क्या पलस अब इस्या दिर गई जोर सोहलन जोर और तो देखे यह दोनों बर्ण हरस्वई और हरस्वई तक्रा के दिर्ग इए बन जाता तो यह हो गया नदीशा तो यह हुआ संधी अब दोस्तों संदि के तीन वेद होते हैं पहला है स्वरसंदी दूसरा बैंजर संदी और तीश्रा विश्रक संदी करते और बैंजर संदी को हम संदी ओस अब क्या है दोस्तों दो स्वर बर्न के में मेल से जो रूप परिवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् जोर होगा जैसे राम जोर अइनम बराबर तो दोस्तों यहां किस-किस बर्ण के संदी भी है चलिए बर्ण विच्छेत करके जानते हैं जोर मोहलंत जोर आइनम में ओहलंत जोर आप जोर नोहलंत जोर ऑ आजोर महलंत अब देखिए यहां तक तो राम बन गया तो यह नम हो गया और यह देखें दोस्तों यह यहां देख रहे हैं मुर्दान दंत ना और यह हो जाता है मुर्दान ना तो यह नत्वविदान का सुतर है मतलब एक ही सब्द में रौ शौ यह सब रहे तो उस मुर्धने नौ का दंत नौ हो जाता है यह नतो विधान में आगे वीडियो में बताएंगे नतो विधान और सतो विधान होता है तो दोस्तों आज़े जलते हैं इसमें बताते हैं ये राम हो गया ये ये नम हो गया और बीच में यही दो बढ़ने तकरा के वह जो बराबर आ हो जाता है तो ये आ मोहलंत में जोटेगा क्या होगा रामा और ये भी इधर आके जोट जाएगा रामाइना यही हुआ संधी इस तरह के इस से जानी है दोस्तों तो संधी बहुत जल्दी सीख जाएगा दोस्तों अब स्वर संधी के भी पांच वेद होते हैं पहला है दिर्ग संधी दूसरा है गुन संधी तीसरा है बिर्दी संधी और चोथा है यन संधी और पाचमा है आयादी संधी सूर्शंदी है तो दोस्तों इसमें भी सूर्शंदी का ही खेल है कोई भी अने वेंजन बर्ण नहीं आएगा तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं उस वीडियो में बताएंगे आपको दिर्शंदी के बार